एक जो बात हर व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण हो जाती है वो ये महत्वपूर्ण हो जाती है कि आज की इन चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में हम में से प्रत्येक व्यक्ति को अपने व्यक्तित्व के अंदर एक सीसीटीवी लगाने की आवश्यकता है, ये देखने के लिए कि जिन तीन शत्रुओं की बात परम पूज्य गुरुदेव कह करके गए, उन तीन शत्रुओं में से कोई हमारे व्यक्तित्व के ऊपर हमला तो नहीं करने जा रहा है, कोई हमारे व्यक्तित्व पर आघात पहुंचाने तो नहीं जा रहा है। एक समय आत्मसमीक्षा का है, अपना मूल्यांकन करने का है, हर व्यक्ति को इस दृष्टि से देखने का है कि जो तीन शत्रु गुरुदेव लोक सेवियों के लिए बता करके गए, उनमें से कोई हमारे जीवन पर हमला तो नहीं कर रहा है। पहले का नाम गुरुदेव ने कहा लोभ, दूसरे का कहा मोह और तीसरे का कहा अहंकार। समाज सेवा के क्षेत्र में जो एक एक पैसा है प्रामाणिकता के साथ आता है, एक एक पैसा जो है वो बहुत कीमती हो जाता है। अध्यात्म रामायण में एक कहानी आती है कि एक कुत्ता जा रहा था, तो कुत्ते के ऊपर एक पुजारी बैठे थे, उनने बिना मतलब के एक बड़ी सी ईंट ली और उठा करके मार दी। कुत्ता बेचारा दुख से बिलबिलाता हुआ गया वहां से, कारण कुछ नहीं था। उसने जाकर के भगवान राम से शिकायत करी। भगवान राम ने पूरी घटना का पता लगाया और जाना कि सही बात है कि ये जो कुत्ता था वो निर्दोष था, इसका कोई दोष था नहीं, पर बेमतलब में उस पुजारी ने उठा करके एक पत्थर मार दिया। तो उनने कुत्ते से कहा, पुजारी को बुलवाया, उनने कहा कि भाई ये व्यक्ति जो है आपका दोषी है, आप ही का दोषी है, आप ही इसकी सज़ा निर्धारित कर दो। उनने कुत्ते से कहा कि आप इसके लिए क्या सज़ा देना चाहते हो? तो कुत्ता बोला कि भाई मैं इसको ये सज़ा देना चाहता हूँ कि इस पुजारी को जो कलंजर मठ है उसका महंत बना दीजिए, उसका मुख्य ट्रस्टी बना दीजिए। उन्होंने कहा कि क्यों? उन्होंने कहा कि ये तो सज़ा कहाँ हुई साहब, ये पुरस्कार हो गया। बोले नहीं नहीं साहब, आप यही बनाइए। बोले क्यों? बोले मैं पिछले जन्म में कलंजर मठ का मुख्य महंत था, अब बोले पिछले जन्म में मैंने अपना जीवन पूरी तरह से ईमानदारी से गुजारा, एक एक क्षण ईमानदारी के साथ जिया। बोले एक दिन ऐसा हुआ कि गलती से मेरे मन में थोड़ा सा लोभ आ गया, तो जो घी चढ़ाया हुआ था उसमें से एक लोटा घी मैंने अपने लिए निकाल लिया। अब बोले वो जो एक लोटा घी निकाला है उसका पाप यह है कि मैं कुत्ता बन के घूम रहा हूँ। ये आदमी स्वभाव से दुष्ट है, भगवान जाने कहाँ जाके गिरेगा, तो इसके लिए तो सजा ही है। तो एक एक जो पैसा आता है समाज सेवा के क्षेत्र में वो हमारे लिए प्रामाणिकता का है। एक एक पैसा जो आता है, गुरुदेव ने कहा इससे सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि गलती से लोभ आ गया, पैसा हमारा है नहीं, समाज का पैसा है, उस पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। लोभ है, मोह है, इन दोनों से तो फिर भी आदमी व्यक्तिगत पतन का शिकार होता है, व्यक्तिगत दृष्टि से उसको समस्या आती है, पर जो अहंकार है दोस्तों, वो सबसे ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि अहंकार व्यक्तिगत पतन तो करता ही है, वो संगठन का भी मटियामेट करके छोड़ता है। अहंकार की जो भाषा है वो मैं और मेरे की है। अहंकार को मेरे अलावा कोई दिखाई नहीं पड़ता, और जिसकी बुद्धि में ये आ गया कि मैं ही सब कुछ हूँ, बाकी दूसरा कोई नहीं है, वो संगठन को बर्बाद करके छोड़ता है। दुनिया में जितने झगड़े हुए हैं, दुनिया में जितनी समस्याएं हुई, जितने टंटे हुए, उन सब के पीछे यदि कोई कारण है तो किसी का अहंकार रहा है। यदि द्रौपदी ने दुर्योधन को देख करके ये ना कहा होता कि अंधे का लड़का अंधा होता है और उसके अहंकार को चोट न पहुंचाई होती, तो न तो द्युत क्रीड़ा हुई होती, न खांडवप्रस्थ हुआ होता और न वनवास जाना पड़ता। और वही वही दुर्योधन वही दुर्योधन यदि अपनी जिद पर और अपने अहंकार पर नड़ा होता और ये न कहा होता कि सूचग्रम नहीं व दास्यामी बिना युद्धे न केशव, सुई की नोक के बराबर जमीन भी बिना लड़े नहीं दूंगा। बहुत सारे लोग समझा गए, भीष्म पितामह समझा गए, विदुर समझा गए, भगवान श्री कृष्ण समझाने को आए, बोले अरे भाई लड़ाई की कोई आवश्यकता नहीं है, भाई को भाई पर हथियार नहीं उठाना पड़ेगा, पांच गांव दे दो, पांच गांव में पांच भाई संतुष्ट रहेंगे, पूरा भारत रखो आप, नियमानुसार तो उनको पूरा देना था वो मत दो, आधा देना था वो मत दो, पांच गांव दे दो। दुर्योधन बोला सुई की नोक के बराबर जमीन नहीं दूंगा। जब ये बोला तो भगवान बोले याचना नहीं अब रण होएगा, याचना नहीं, अब मांग लिया, चार बार मांग लिया, याचना नहीं अब रण होगा, फिर कभी नहीं वैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे, श्रृंगालबाज सुख लूटेंगे, आखिर तो भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। भगवान को कहना पड़ा कि भाई चार बार मांग चुके हैं, अब तेरा अहंकार जो है वो तुझे गिरने को मजबूर कर रहा है, तो क्या करे। वो जो अहंकार था उसने महाभारत करा के छोड़ा। अहंकार रावण का था, विभीषण ने समझाया, कुंभकर्ण ने समझाया, पर अहंकार के कारण राम और रावण का युद्ध होकर के रहा। अहंकार हिरण्यकश्यप का यदि इंद्र ने न छेड़ा होता, हिरण्यकश्यप जब उनके भाई को वाराहावतार के रूप में भगवान विष्णु ने मारा, तो उसके बाद हिरण्यकश्यप के मन में वैराग्य आ गया, वो तपस्या करने के लिए चले गए। उन्होंने कहा कि भाई चले गए, मेरे को इस संसार से कोई लेना देना नहीं, तपस्या के लिए बैठ गए। पत्नी का नाम था कयाधु। कयाधु के पेट में प्रहलाद थे और तीन पुत्र और थे, ह्राद, अनुह्राद और संह्राद। इंद्र के मन में अहंकार आ गया, इंद्र को लगा कि हिरण्याक्ष मारे गए हैं, हिरण्यकश्यप से चला गया है तपस्या करने के लिए। इंद्र ने कहा कि यदि इसी समय में मैं तीनों पुत्रों को मार दूं तो सब जगह पर एक छत्र राज्य हो जाएगा मेरा। जा करके उन्होंने तीनों पुत्रों को मार दिया। पत्नी को भी मारने वाले थे तो देवर्षि नारद आ गए, बोले नारायण इसके पेट में है, मारोगे तो जिंदगी भर के लिए नरक जाना पड़ेगा।
इंद्र ने अपने हाथ पीछे को रखे, पर जब हिरण्यकश्यप लौट करके आए और उनको ये बात पता चली तो उन्होंने सबसे पहले इंद्र को मारा। अहंकार, अहंकार, इंद्र के अहंकार ने उस युद्ध को कराया, रावण के अहंकार ने उस युद्ध को कराया, दुर्योधन के अहंकार ने उस युद्ध को कराया। आज के समय की किसी भी लड़ाई को हम लोग देख लें, आपको हंसी आएगी। 1859 की जो लड़ाई हुई अमेरिका और इंग्लैंड के बीच में, क्यों हुई? क्योंकि जो अमेरिका का जर्नल था उसने इंग्लैंड के सुअर को गोली मार दी थी, इंसान को नहीं मारी थी, सुअर को गोली मारी थी। और सुअर को गोली मारी तो अमेरिका वालों के ऊपर इंग्लैंड वालों ने चढ़ाई कर दी। आदमी का अहंकार चोटिल हो जाता है तो युद्ध छिड़ जाता है। 1925 का जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की पहली लड़ाई थी वो ग्रीस और बल्गेरिया के बीच में शुरू हुई। क्यों शुरू हुई? क्योंकि ग्रीस वालों का आवारा कुत्ता इधर से निकल करके उधर चला गया और बल्गेरिया वाले ने आवारे कुत्ते को गोली मार दी। अब आवारा कुत्ता है, आप गोली मारने की क्या आवश्यकता है, कुछ खिला देते आवारा कुत्ता को। और जिस ग्रीस वालों को इतनी चिंता थी कि भाई हमारे, हमारे कुत्ते को आपने गोली मारी, उनके यहाँ तो आवारा ही था, वो पहले क्यों नहीं खिला रहे थे उसको? पर आदमी का अहंकार चोटिल हो जाता है तो आदमी लड़ाई कर देता है। अहंकार जो है दोस्तों, वो आदमी से युद्ध भी कराता है और आदमी से मूर्खताएं भी कराता है।